नमः शिवाय। आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, विशेषकर मेष, कुंभ और मीन राशि वालों ने, कि उन्हें राहु बहुत बुरी तरीके से प्रभावित कर रहा है, क्योंकि राहु इस समय मीन राशि पे है जो लगभग मई दो हज़ार पच्चीस तक रहेगा और इसकी वजह से वो कई प्रकार की समस्याओं से जूझ रहे हैं। सिंह राशि वाले और कन्या राशि वालों के मैरिटल लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स उन्होंने फेस की होगी। कर्क राशि वाले भी इस समय राहु के बुरे प्रभाव को झेल रहे हैं। जिन जिन की राहु की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा चल रही है या राहु उनकी खराब स्थिति में विशेषकर सातवें भाव में है, उन लोगों को राहु के उपाय ज़रूर करते रहना चाहिए। और उनके लिए एक विशेष समय आ रहा है बाईस नवंबर काल भैरव जयंती। मार्गशीर्ष के कृष्ण पक्ष की अष्टमी के दिन काल भैरव जन्मोत्सव मनाया जाता है। इसे काल भैरव अष्टमी कहते हैं। और माना जाता है अगर आप शत्रु बाधा से परेशान हैं, आपको बहुत ज़्यादा रोग लगे हुए हैं, आप झूठे मुकदमों में फंसे हुए हैं, आप मुकदमे से बाहर आना चाहते हैं, आप अपनी जिन स्थितियों में स्टक हो गए उन स्टक परिस्थितियों से बाहर आना है आपको, तो आपको काल भैरव की उपासना ज़रूर करनी चाहिए। ये आपको बहुत सारे कष्टों से मुक्त करते हैं और आपकी जो व्यथा होती है वो व्यथा दूर होके आपका मन बहुत शांत और सेंटर्ड करते हैं। तो काल भैरव, जैसा कि हम सब जानते हैं कि काशी के कोतवाल होते हैं और काल मीन्स समय भी होता है और काल मीन्स मृत्यु भी होता है। तो मृत्यु के भय को जो दूर करता है, जो चूर चूर कर देता है, वो काल भैरव कहलाता है। वो वो शक्ति है जो हमारे आज्ञा चक्र को गवर्न करती है। काशी के कोतवाल कहते हैं। तो काशी जो है योगा में कहा जाता है हमारे आईब्रो के बीच की जो स्थल होता है, यानी थर्ड आई होती है, वो काशी कहलाती है। तो यहाँ के कोतवाल जो होते हैं वो काल भैरव होते हैं। तो मृत्यु के इन्हें देवता भी माना जाता है और कहते हैं मृत्यु के समय इनका स्मरण हमें मृत्यु के डर से मुक्त करता है। हम बहुत शांत भाव से अपने प्राणों को त्यागते हैं। तो अगर ज्योतिष की दृष्टि से हम देखते हैं तो राहु के प्रभाव हो या फिर केतु का प्रभाव आपको बहुत हावी है या आपको शनि परेशान कर रहे हैं, जो भी पाप ग्रह अगर आपको परेशान करते हैं तो काल भैरव की स्तुति आपको बहुत फलदायी होती है। तो हम बात कर रहे थे बाईस नवंबर, तो बाईस नवंबर दो हज़ार चौबीस के दिन काल भैरव अष्टमी है। इस दिन आप काल भैरव की कुछ उपाय ज़रूर करिए। कोशिश करें भैरव मंदिर में जा कर के आप उन्हें नारियल एक ज़रूर चढ़ाइए, लोबान आप चढ़ा के आइए। वहाँ आपकी यहाँ की परंपरा के अनुसार उस मंदिर में जो चढ़ाया जाता है उसे चढ़ाइए। अगर मदिरा चढ़ाने का वहाँ पर प्रोविज़न है तो आप अवश्य चढ़ा के आइए, ये आपके राहु के प्रभाव से आपको मुक्त करती है। सेकेंड इम्पॉर्टेंट थिंग है, उस दिन आप काले कुत्तों को भोजन अवश्य कराइए श्रद्धा के साथ। वेजिटेरियन भोजन आपको ज़रूर लाभ होगा। काली उड़द के दाल के आप वड़े भी उन्हें खिला सकते हैं, चावल खिला सकते हैं, आपको बहुत लाभ होगा। कोई भी चीज़ आप श्रद्धा से उन्हें खिलाएं। थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग है, काल भैरव अष्टमी के दिन आप भगवान शिव की उपासना के साथ साथ काल भैरव की उपासना करें, काल भैरव स्तोत्र का पाठ करें, काल भैरव के अष्टकम आप पढ़िए। अगर आप उनके एक सौ आठ नाम पढ़ते हैं या भैरव चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको ज़रूर लाभ होगा। काली उड़द का दान करना, काली चीज़ों का दान करना, काले वस्त्र दान करना आपके लिए बहुत शुभ होगा। आप चाहें तो वहाँ जा कर के नींबू भी चढ़ा सकते हैं उस मंदिर में, आपके बहुत सारे कष्ट दूर होंगे। अगर उस मंदिर में हवन हो रहा है काल भैरव का, वहाँ पे अग्नि जल रही है और आप बहुत ज़्यादा रोग से ग्रसित हैं और रोग आपके ठीक नहीं हो रहे हैं, तो उस अग्नि में जाकर के अपने सर के ऊपर से एक हरा नारियल यानी पानी वाला नारियल इक्कीस बार घुमा करके उस हवन कुंड में आप डाल दीजिए। आपके ऊपर की जो भी तंत्र बाधा होगी, भूत प्रेत बाधा होगी, नेगेटिव एनर्जीज होंगी या रोग की जो एनर्जीज हैं वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगी। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इसे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिए और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। नमः शिवाय।